नमस्कार, मैं प्रभाकर निराला, एल ट्वेंटी फोर न्यूज में आपका स्वागत है।
बिहार विधानसभा 2020 चुनाव में भले ही एनडीए की सरकार बन रही है, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें पार्टी के शीर्ष लेवल के नेताओं ने जो गलती किया है उसका खामियाजा बहुत सारे प्रतिनिधियों को भुगतना पड़ा है। अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं सुगौली विधानसभा का हाल। इसमें अगर सही मायने में कहा जाए तो भाजपा को हारने का सबसे बड़ा कारण यहाँ से एक ही प्रतिनिधि को बार बार उतारना और सही प्रतिनिधि को टिकट नहीं देना है, क्योंकि सुगौली विधानसभा में रामचंद्र सहनी सिर्फ 2000 कुछ मतों से हारे हैं। पूरे चुनाव के दरमियान यह देखने को मिला कि सुगौली विधानसभा में भाजपा के बहुत सारे कार्यकर्ता विजय गुप्ता के साथ झंडा घुमा रहे थे। अगर वहीं रामचंद्र सहनी के जगह सुगौली से विजय गुप्ता को टिकट दिया गया रहता तो आज स्थिति कुछ और होती, क्योंकि विजय गुप्ता 14,188 मत प्राप्त किए हैं। अगर भाजपा से विजय गुप्ता को टिकट मिला रहता तो यह 14,000 भाजपा के खेमे में ही रहता। 14,000 नहीं तो लगभग ग्यारह हजार वोट भाजपा के खेमे में जरूर चला जाता, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि यह 14,000 वोट विजय गुप्ता का अपना पर्सनल वोट है। खैर जो भी हो, पार्टी को इससे सीख लेनी चाहिए। वहीं अगर motihari की बात की जाए तो motihari से राष्ट्रीय जनता दल पार्टी से लड़ रहे ओम प्रकाश चौधरी को कुल अठहत्तर हजार अट्ठासी मत मिला, तो पिछले तीन बार से विधायक रहे प्रमोद कुमार को बानवे हजार सात सौ तैंतीस मत मिला। इस बार के चुनाव में कुछ लोग प्रमोद कुमार से नाराज़ तो थे ही, लेकिन सामने कोई विकल्प नहीं था, क्योंकि लोगों ने हमारे चैनल से बात करते हुए बताया कि हम लोग इस बार परिवर्तन के मूड में थे, लेकिन सामने जो है वह हम सभी को स्वीकार नहीं। दूसरी बात, प्रमोद कुमार को खासकर motihari शहर से सारे व्यावसायिक संघ के लोग बढ़ चढ़कर अपना समर्थन दिए हैं और modi जी के आने से पहले तक प्रमोद कुमार का स्थिति ज़्यादा कुछ ठीक नहीं था, लेकिन modi जी के आने के बाद लोग ना चाहते हुए भी प्रमोद कुमार को अपना वोट दिए। तो कुल मिलाकर यही कहा जा सकता है कि प्रमोद कुमार का जीतने का वजह सिर्फ यही था कि सामने राष्ट्रीय जनता दल से कोई दूसरा कैंडिडेट नहीं था और व्यावसायिक संघ के लोगों ने बढ़ चढ़कर अपना समर्थन दिया। वहीं raxaul से भाजपा प्रत्याशी प्रमोद कुमार सिन्हा को अस्सी हजार नौ सौ उनासी मत प्राप्त हुआ। यहाँ से भी महागठबंधन को हारने का सबसे बड़ा वजह यही रहा कि अजय कुमार सिंह बारह हजार दो सौ सड़सठ और nirdaliye प्रत्याशी सुरेश कुमार अट्ठाईस हजार पाँच सौ संतानवे वोट लेकर कांग्रेस को नुकसान पहुंचा दिए। वैसे यहाँ किसी को आने से कुछ खास असर पड़ने वाला नहीं था, क्योंकि इस बार भी लोग raxaul में भारतीय जनता पार्टी को ही जिताने के मूड में थे।
वहीं अगर नरकटिया विधानसभा की बात करें तो यहाँ से डॉक्टर शमीम पिछले बार भी चुनाव जीते थे और इस बार भी पचासी हज़ार पाँच सौ बासठ मतों के साथ जीत हासिल किए हैं। जीत का वजह यही है कि यहाँ पर एमओआई समीकरण खूब काम किया। दूसरी बात, यहाँ से जनता दल यूनाइटेड से श्याम बिहारी प्रसाद संतावन हज़ार सात सौ इकहत्तर मत लाकर चुनाव हार गए। अगर नरकटिया से श्याम बिहारी प्रसाद के जगह सोनू कुमार उर्फ सोनू मुखिया को प्रत्याशी बनाया गया रहता तो शायद यहाँ से भी सीट जेडीयू के पक्ष में जा सकता था। वहीं अगर kalyanpur विधानसभा की बात करें तो यहाँ से मनोज कुमार यादव बहत्तर हज़ार आठ सौ उन्नीस वोट लाकर जीत हासिल किए हैं। वहीं यहाँ से विधायक रह चुके सचिंद्र प्रसाद सिंह को इकहत्तर हज़ार छः सौ छब्बीस मत प्राप्त हुआ है। हालांकि यहाँ पर कांटे की टक्कर थी और जीत हार का फासला कुछ ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर यही कहा जा सकता है कि इस बार लोग बदलाव के मूड में थे और यहाँ भी एमओआई समीकरण पूरा काम किया। अगर Dhaka की बात करें तो यहाँ पर लोग बदलाव के मूड में थे, क्योंकि फैसल रहमान से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थे लोग, जिसका वजह यही रहा कि निन्यानवे हज़ार नौ सौ बानवे मत प्राप्त करके पवन कुमार जायसवाल एक बार फिर से जीत हासिल किए हैं। हालांकि यह जीत का फासला कुछ और बड़ा हो सकता था, लेकिन रामपुकार सिन्हा के वजह से कुछ नुकसान तो हुआ है, लेकिन फिर भी ठीक मतों से पवन जायसवाल की बड़ी जीत हुई है। बता दें, फैसल रहमान को कुल नवासी हज़ार छः सौ अठहत्तर मत मिला है, तो वहीं रामपुकार सिन्हा को दस हज़ार नौ सौ उनतालीस मत मिला है।